जय माता दी। नवरात्रि के 9 दिनों तक विधिवत उपवास करने के बाद शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि के दिन उपवासों का समापन किया जाता है। प्रत्येक उपासक की यह जिज्ञासा रहती है कि वह माता को भोग में क्या दे कि माता शीघ्र प्रसन्न हो। हिंदुओं का कोई भी उपवास भोग प्रसाद के बिना पूर्ण नहीं होता है। व्रत किसी भी उद्देश्य के लिए किया गया हो, उसमें देवी देवताओं को भोग अवश्य ही लगाया जाता है। नवरात्रि के 9 दिनों में 9 देवियों को अलग-अलग भोग लगाया जाता है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि 9 देवियों के कौन-कौन से भोग हैं। तो प्रथम माता है माता शैलपुत्री। माता शैलपुत्री को लगाया जाने वाला भोग शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को प्रथम नवरात्रा होता है। नवरात्रि के पहले दिन माता के प्रथम रूप माता शैलपुत्री की पूजा की जाती है। माता शैलपुत्री पर्वतराज हिमालय की पुत्री हैं और इसी कारण उनका नाम शैलपुत्री पड़ा। इस दिन उपवास करने के बाद माता के चरणों में गाय का शुद्ध घी अर्पित करने से आरोग्य का आशीर्वाद प्राप्त होता है और उपवास करने वाला निरोगी रहता है। माता ब्रह्मचारिणी को लगाए जाने वाला भोग द्वितीय तिथि के दिन श्री दुर्गा के द्वितीय रूप मां चंद्र मां ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। माता इस रूप में तपस्विनी स्वरूपा होती हैं। माता पार्वती ने भगवान शंकर को पति रूप में पाने के लिए तपस्या साधना की थी। उसी रूप के कारण उनका नाम ब्रह्मचारिणी पड़ा। इस दिन माता ब्रह्मचारिणी को प्रसन्न करने के लिए उनको शक्कर का भोग लगाया जाता है। इस दिन माता को शक्कर का भोग लगाने से घर के सभी सदस्यों की आयु में बढ़ोतरी होती है। माता चंद्रघंटा को लगाए जाने वाला भोग। माता के तीसरे रूप में चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। माता चंद्रघंटा के माथे पर चंद्र अर्ध स्वरूप में विद्यमान है। नवरात्रि के तीसरे दिन इनका पूजा, इनकी पूजा अर्चना की जाती है। माता चंद्रघंटा का पूजन करने से उपासक की सभी मनोवांछित इच्छा पूरी होती है तथा वह सांसारिक कष्टों से मुक्ति पाता है। माता की पूजा करते समय उनको दूध या दूध की बनी मिठाई अथवा खीर का भोग लगाया जाता है। भोग लगाने के लिए एक थाल ब्राह्मण के लिए भी निकाली जाती है। ब्राह्मण को भोजन के साथ साथ दक्षिणा आदि भी दान दी जाती है। माता चंद्रघंटा को खीर का भोग लगाने से उपवासक को दुखों से मुक्ति मिलती है और उस पर परम आनंद बरसता है माँ का। अगली, अगला माँ का स्वरूप है माँ कुष्मांडा। माता कुष्मांडा को लगाए जाने वाला भोग। नवरात्र का चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा आराधना की जाती है। यह माता कुष्मांडा का चौथा स्वरूप है। एक मान्यता के अनुसार ब्रह्मांड की उत्पत्ति माता कुष्मांडा के उदर से हुई है। नवरात्रि के चौथे दिन इनकी पूजा आराधना की जाती है। चौथे नवरात्रि को जो इन पूर्ण विधि विधान से उपवास करता है, उसके समस्त रोग शोक नष्ट हो जाते हैं। माँ कुष्मांडा की पूजा करने के बाद इस दिन उनको मालपुओं का भोग लगाया जाता है। यह प्रसाद मंदिर में बांटना भी इस दिन शुभ रहता है। इस दिन माता को मालपुए का भोग लगाने से माता प्रसन्न होकर उपवासक की बुद्धि का विकास करती है और साथ साथ निर्णय करने की शक्ति भी बढ़ाती है। माता का अगला स्वरूप है स्कंद माता। स्कंद माता को लगाए जाने वाला भोग। माता दुर्गा के अगले जो रूप है वो है स्कंद माता। नवरात्रि के पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। माँ स्कंद माता कुमार कार्तिकेय की माता हैं। पांचवें दिन माता के इस रूप की आराधना करने से उपासक को स्वतः ही सभी सिद्धियां प्राप्त होती हैं। इस दिन पूरे दिन उपवास करने के बाद माता को केले का भोग लगाया जाता है। इस दिन माता को केले का भोग लगाने से शरीर स्वस्थ रहता है। माता का अगला स्वरूप है कात्यायनी। माँ कात्यायनी को लगाए जाने वाला भोग। माता कात्यायनी माँ दुर्गा का छठा स्वरूप है। छठी तिथि को माता के इस स्वरूप की पूजा की जाती है। माता कात्यायनी ऋषि कात्यायन की पुत्री है। माता को अपनी तपस्या से प्रसन्न करने के बाद उन्होंने यहाँ माता की पुत्री रूप में जन्म लिया। इस कारण वे कात्यायनी कहलाई। नवरात्रि के छठे दिन इनकी पूजा आराधना की जाती है। इस दिन माता को भोग में शहद दिया जाता है। माता कात्यायनी को शहद का भोग लगाने से उपवासक की आकर्षक शक्ति में वृद्धि होती है। अगला स्वरूप है माँ का कालरात्रि। माता कालरात्रि को लगाए जाने वाला भोग। सप्तमी तिथि में माता के कालरात्रि स्वरूप की पूजा आराधना की जाती है। ये माता काल अर्थात बुरी शक्तियों का नाश करने वाली हैं, इसलिए इन्हें कालरात्रि के नाम से जाना जाता है। नवरात्र के सातवें दिन इनकी पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन साधक को पूरे दिन का उपवास करने के बाद माता को गुड़ का भोग लगाना चाहिए। इसी भोग की एक थाली भोजन सहित ब्राह्मण को दान दक्षिणा भी देनी चाहिए। इस प्रकार माता की पूजा करने से व्यक्ति पर आने वाले शोक से मुक्ति मिलती है। वह उपवासक पर आकस्मिक रूप से आने वाले संकट भी कम होते हैं।
माता का अगला स्वरूप है महागौरी। माता महागौरी को लगाए जाने वाला भोग। श्री दुर्गा अष्टमी के दिन माता के आठवें रूप महागौरी की पूजा की जाती है। अपने गोरे रंग के कारण इनका नाम महागौरी पड़ा। माता के महागौरी रूप का पूजन करने पर माता प्रसन्न होकर उपवासक के हरेक असंभव कार्य को भी संभव कर आशीर्वाद देती हैं। इस दिन माता को भोग में नारियल का भोग लगाया जाता है और ब्राह्मण को भी नारियल दान में देने की प्रथा है। यह माता निसंतानों की मनोकामना पूर्ण करती है। माँ का अगला स्वरूप है माँ सिद्धिदात्री। माँ सिद्धिदात्री को लगाए जाने वाला भोग। नवरात्र के नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा आराधना होती है। माता सिद्धिदात्री को सभी प्रकार की सिद्धियाँ देने वाला कहा गया है। नवरात्रि के नवम दिन इसकी पूजा और आराधना की जाती है। इन्हें सिद्धियों की स्वामिनी भी कहा जाता है। नौवीं तिथि का व्रत कर माता की पूजा आराधना करने के बाद माता को तिल का भोग लगाना इस दिन कल्याणकारी रहता है। यह उपवास व्यक्ति को मृत्यु के भय से राहत देता है और अनहोनी घटनाओं से बचाता है। मैं आशा करती हूँ कि आपने सभी माता के स्वरूपों को यानी कि नौ स्वरूपों का भोग प्रसाद का ज्ञान प्राप्त कर लिया होगा और आप इनको नौ के नौ दिन इनकी प्रिय वस्तु का भोग अवश्य ही अर्पित करेंगे ताकि माता रानी आप पर प्रसन्न हो और आपकी इच्छा पूर्ण करें। जय माता दी।